यह मास्क बनाने के लिए मैं यूज क्या हो आइवरी शेट तक कि थोड़ सा हार्ड हो आप भी कोई भी मोटा वाला पेपर ले सकते हैं इसको पहले हमको फोल्ड करना है यह हमारा सेंटर निकल का आया है अब हम ले लेंगे इसका मेजरमेंट इसी तरह से मैंने अपने फेस के के लिए मेजरमेंट ले सकते हैं पहले एक अंड़ा शेव कर लेते हैं पिर उसके अंदर एक और अंडा चोटा वाला एक और ऑनड़ा और यह सए। हम पूर देना है यह हमारा टेंपलिट बन जाएगा अभीु सिपम काटिंग कर लेते हैं मैं यह इस होगा कि यहां तक होगी हमारी अर्याट स्टेट कर नह थैं और यह जो है इसको हमको करको कर तने हैं आइस निकल लेते हैं दूसरी आइवी हमको लेना है तो इसको फ्लिप करके लेंगे यहाँ पर हमको कटिंग एक करने है यह पेपर जो है इसको अंदर की तरफ साइट से हम मोड़ देंगे इसको स्ट्रेट करके हम वाइड ग्लू से इसको चिपका देंगे सारे जहाँ पर कट था वहाँ पर हमने चिपका दिया और यह भी हमने चिपका दिया यह हमारा बन गया है अभी हम आइस के लिए टेंपलेट बना लेंगे मेजरमेंट ऐसे ले लीजिए इतना से लेने से हो जाएगा अप्रोक्सिमेट है यह और यह हमारा इरिया निकल का आया इसको काट लेते हैं अब ड्रॉइंग करिए ड्रॉइंग साफधानी से करिए ऐसे ड्रॉइंग करेंगे तो एक दम फीट बैठेगा एक आई हमने ड्रॉइ कर लिया आप दूसरे आई को भी इसको फ्लिप करके ड्रॉइंग कर सकते हैं इसको कटिंग कर लेते हैं इसको अंदर से हमको इसी तरह से काट करना है अभी यह जो लाइनिंग है लाइनिंग जो हमने दिया है इस लाइनिंग के ऊपर आपको हलका कट मार्क करना है इसको पुरा नहीं कटना है इसको अलग पार्ट नहीं करना है इसको हलका सा एक मार्क हो बस कि फोल्ड करने में वह आसानी हो जाता है, तो चलिए अभी इसको फोल्ड कर लेते हैं, इसी तरह आप हाथ से प्रेशर देके इसको डाइमेंशन निकल लेजे, अभी इसमें हम वाइड ब्लू लगा के चिपका देंगे, ध्यान रही ये थोड़ा सा डाइमेंशन में रहे, अच्छे से इसको चिपक एक एकर के चिपका ये, अब बनाएंगे नोस, नोस का जो आइस का जो नीचे का कॉर्णर है, वहां से आप मेजरमेंट ले लिए कि इतना सेंटेमीटर होता है, मेरा 8 सेंटेमीटर हो रहा है, और उसके बीच में एक और लाइन हमने खेचना है, अभी नोस के सबसे एक ट्र करेंगे, पूरा नहीं काटेंगे, तो अंदर की तरफ हमको पेस्ट करना है, लाइनिंग कर लेते हैं, और ये डैमेंशिन आगया, मेर में ले लेते हैं, अभी इसको हम बाइट ग्लोस से चिपकाएंगे, यहां पर भी एक सेंटर में काट करेंगे निचे की तरफ, ऐसे चि करेंगे, और यह हमरा बनके रेडी है, अब हम इसमें कालर करेंगे, सकालर के लिए मैंने लिया हूँ, एक्रैलिक का स्कारलेट लेक, इसमें दो कोट आप लगा लिजिएगा, अब आइस के लिए हम करेंगे, ब्लैक को डायरेक नहीं लगा के, फाइब परसन इसमें साफ़ानी से मिल जाते हैं, आप इसका चोटा-चोटा दो टुक्रा कर लगा, इसमें दो-तिन लेयर आप कर सकते हैं, उसको अंदर से हम इसको जपका देंगे, वाय्ट ग्लू से, आपको भी ग्लू यूज़ कर सकते हैं इसके लिए, अब लेंगे हम दो रभर बेंड, एक क दोनों पार्ट को हम इसी तरह जोड़ देंगे अब यह हमारे रेडी है हम इसको पहन सकते हैं I hope कि यह लेसन भी आपको अच्छा लगा होगा और दोस्तों मेरा जो पहले वाले वीडियोस हैं आपसे मेरा रिक्वेस्ट है कि कौन सा मास्क मुझे नेक्स्ट लेकर आना चाहिए आप मुझे कॉमेट करिए तकि मैं बहुत सिंपल और इजी तरीके से लेकर आपाऊं थैंक्यू फर वाचिंग